देख रहे हैं बाला घाट निउस कोरोना शंक्रमन की वज़ा से देशभर में लगडाउन के बाद ग्रामिन छेत्रों में भी आर्थिक तंगी से लोग बड़े पैमाने पर जूज रहे है इस भी सरकार के द्वारा ऐसे ग्रामिनों को मन्रेगा योजना के माध्यम से उन्हें आर्थिक रुप से मजबूत करने का प्रियाज भी चल रहा है आज हम मवजूद है लाजी छेत्र के ग्राम पंचाय चीचोली में जहां पर जलसंद्रचन की दिसा में एक विशेश प्रकार का कारी यहाँ पर चल रहा है जिसमें नाले की साफ सफाई के साथ उसका गहरी करन, मिनाक्षी तालाब जैसी योजनाए और मेडबंधान जैसे काम भी इस गाउ में चल रहे है यहाँ पर मेरे साथ कई मजदूर काम करते हुए आपको नजर आ रहे हैं इनसे जानने का प्रियास करते हैं कि आखिरकार इस योजना से उनको कितना कुछ लाब मिला है कोरोना महामारी के बढ़ते शंक्रमन में जिले में मनरेगा योजना एक बार फिर गरिब मजदूरों के लिए सहरा बनी है महामारी के बीच लगे लागडाउन से जहां कई लोगों का रोजगार छिन गया है तो वही गाओ में मन्रेगा योजना से लोगों को रोजगार दिया जा रहा है जिले में हजारों मजदुरों को रोजाना काम उपलब्द कराना किसी चुनवती से कम नहीं है फिर भी शासन प्रसासन के द्वारा ग्रामिनों के सामने खड़े आर्थिक संकट को दूर करने विभिन्द योजनाओं के विकासकारियों के माध्यम से उन्हें लाब दिलाया जा रहा है ये तस्वीरे लांजी जनपच्छेतर के ग्राम पंचायच्ची चोली की है जहां कोरोना शंक्रमन काल के बीच विगत तीन महा से निरंतर लोगों को कुछ न कुछ काम दिला कर आर्थिक तंगी को दूर किया जा रहा है जिसमें मन्रेगा योजना के तहट किसानों के खेतों में मिनाक्षी तालाप का निर्मान जलसनरच्छन को लेकर नालो की सफाई और गहरी करन सहीत मेर बंधान वपीयम आवास के मकानों का काम महतुपूर्ण है बालाघाट नियूज ने ऐसे ही कारियों में लगे मजदूरों से चर्चा की और उनसे कोरोना संक्रमनकाल के बीच चल रहे कारियों के बारे में जानने का प्रियास किया इस बीज ग्रामिनों ने बताया कि उनके गाव में निरंतर कारे चालू होने से आर्थिक तंगी का सामना नहीं करना पड़ रहा है वे यहाँ पर चल रहे कारियों में काम करके काफी खुशी महसूस कर रहे है ह्लापका से कितने लोगं जो रोजाना का में आते हैं हम लोगं के पास काम दंदे नहीं आप लोगों को माज़दरों को काम मिलता है देखे लाप का तो मिले रहा है गाउं के सभी मेंबर्स और गाउं के सभी सदस्ति लोग आ रहे हैं काम में यह घरीब वरके के लोग हैं और अभी हम जहां क्रभ Κार्म कारेश है कि आधि और कुवेगी काम चाहलु है कई लोगों को आधि आधिस ओह अबादी आर्ठीक तंगी से जुझ रहे कई लोगों को पाम नहीं मिल ला है इस बिच गाव में जिस actively को रोजबार मिल कहिसा ग्राम पंचायत के साहक सचीव भुवन फुलारे ने बताय कि उनके अहां विभिन प्रकार के कारिश चल रहे हैं जिसमें दोसों से अधीक मजदूर काम कर रहे हैं जिने सब्तह भर में 113 रुपे के हिसाब से मजदूरी का भुखतान भी कराया जा रहा है हमारे अभी नाला जल निकासी का मार्ग जहां पर अपन खड़े हैं यह प्रगतिरत है मिनाक्षी तालाब है सारवजिनिक पेजल कुप निर्मान है और मेड़ बंधन का काम यह चार काम प्रगतिरत है लगब कितने मजदूरों को रोजगार इससे मिला है और कितने मजदूर जारी होगा क्या रोजी जारी मद्द प्रदेश्टी वर्तबान में भी 193 रूपए परड़े टास्क दर के अधर पर तरकार के और से पेमेट को लेकर को जारी हुए कब तक इनको जारी होते जाएगा साप्ताइक रहेगा मासिक रहेगा नहीं इनको ऐसा रहता है कि हम तो मास माजी छेतर के गराम पंचायत चिचोली से आप ये रिपोर्ट देख रहे थे जिसमें मन्दरेगा मजदूरों से चरचा करने पर हमें ये पता चला है कि सरकार द्वारा जो जनकल्यान कारी योजना संचालित की जा रही है जिसमें मन्दरेगा योजना एक अहम योजना है इस योज़ना के माद्यम से गरामिन छेत्रों में वाक affili में लोगों को रोज़गार मिल रहा है और इस रोज़गार मिलने से यहां के लोग काफी खुस है हमने पंचायत के सायक सचीू भूवन फूलारे सीबी चर्चा की जिन्होंने बताय कि ग्रामिन छेत्र में इंदिनो मन्रेगा योजना के तहट और मेड़ बंधान जैसे कार्य, मिनाक्षी तालाव जैसे कार्य और साथ में नाला सफाई जैसे जन्सनरचन के कार्य भी चल रहे हैं इन कार्यों से लगभग 200 से 200 मजदूरों को लाब मिल रहा है यही वज़ा है कि मदपरदेश में ग्रामिन विकास योजनाव में बालागार जिला दूसरे नंबर पर दिखाई दे रहा है